नमस्ते, आप देख रहे हैं raaznama Tv, मैं हूं आपके साथ आरती। बस में दिए जलाकर सो गए, जिंदा जले ड्राइवर और कंडक्टर। ranchi में झुलसने से दोनों की मौत। दिवाली पूजा के बाद दिए जलते छोड़ दिए। झारखंड की राजधानी ranchi में एक बस में आग लगने से दो लोगों की जिंदा जलकर मौत हो गई। ये दोनों बस के ड्राइवर और कंडक्टर थे। दिवाली पर पूजा करने के बाद बस के अंदर ही दिए जलाकर सो गए थे। बताया जा रहा है कि दिए से बस में आग लगी, धीरे धीरे आग ने पूरी बस को चपेट में ले लिया। हादसा सोमवार रात एक बजे हुआ। झारखंड के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने हादसे पर दुख जताया। साथ ही झारखंड प्रदेश बस ओनर एसोसिएशन के अध्यक्ष श्री सच्चिदानंद सिंह ने भी इस हादसे पर दुख जताया। साथ ही मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने ट्विटर पर ट्वीट कर लिखा है कि ranchi के खादगड़ा बस स्टैंड में बस में आग लगने से ड्राइवर और खलासी की मृत्यु अत्यंत पीड़ादायक है। परमात्मा दिवंगत आत्माओं को शांति प्रदान कर शोकाकुल परिवारों को दुख की विकट घड़ी सहन करने की शक्ति दे। घटना ranchi के खादगड़ा बस स्टैंड की है। ड्राइवर और खलासी बस के अंदर सोए हुए थे। इसी दौरान पूजा के दिए से बस में आग लग गई। पुलिस और दमकल की गाड़ियों ने आग पर काबू पाया। ड्राइवर कंडक्टर की जली हुई हालत में शव भी बरामद किया गया। ये बस ranchi से सिमडेगा रूट पर चलती थी। बताया जा रहा है कि खादगड़ा बस स्टैंड पर मूनलाइट बस में पूजा करने के बाद ड्राइवर मदन और कंडक्टर इब्राहिम दिया जलाकर सो गए। इस दौरान किसी तरह बस में दिए से आग लग गई। खादगड़ा बस स्टैंड में आसपास भी बसें लगी थी, लेकिन जब बस ने आग पकड़ी तब सबकी नज़र इस तरफ गई। तुरंत लोगों ने फायर ब्रिगेड को फ़ोन किया। फायर ब्रिगेड ने बस ने में लगी आग पर काबू पा लिया, लेकिन तब तक ड्राइवर और कंडक्टर की मृत्यु हो गई थी। बाकी की खबरों के लिए जुड़े रहे raaznama Tv के साथ। धन्यवाद।